Hello everyone, स्वागत है आप सभी का CGPAC ABCD के इस YouTube चैनल में इस वीडियो के अंदर हम computer का mock test number 5 देखेंगे यह जो mock test होगा 5 नंबर का यह जो है फुली जो है computer के एक chapter पर related होगा chapter का जो नाम है वो है software ठीक है यहां से भी questions आपको exam में देखे जाते हैं हमेशा देखने को मिलते हैं कि software क्या होता है ठीक है software कितने प्रकार के होते हैं जैसे कि आपने सुना होगा system software, application software, utility software यह सारे software के भी कुछ questions हम देखेंगे कौन कहुंसा system software, फिर हो गया हमारा application software इसके बाद हो गया utility software इसे संबंदित भी हम question के अंदर देखेंगे कुछ और भी important questions software से related देखेंगे ठीक है operating system के बारे में जानने को थोड़ा बहुत इसमें मिलेगा और जो भी इससे related जो exam में one day exam में पूछे जाते हैं हो सारे doubts आपके यहां पे कोशिच करूँगा कि clear कर दूँ ठीक है ना चलिए question number one के और बढ़ते हैं और वीडियो को pause करके आप पुरा इस वीडियो के अंदर हम actually 20 questions को देखेंगे ठीक है इससे पहले कि मैं 10 questions लेकर आता था ठीक है बट इस बार explanation जादा लंबा नहीं करूँगा और मैं 20 questions को इस वीडियो के अंदर discuss करूँगा भचांज है कि computer इस क्रम में program को निस्पादीत करता, निस्पादीत करना मतलए execute करता है ठीक है? किसी भी program को run हन वर एक्सेट करना, उसी को हम Hindi में निस्पादीत करना थे हैं इसका सही answer क्या होना चाहिए हमारे पास चार option में से इसका जो right answer है option number C ठीक है fetch, decode और execute इसी क्रम में जो हमारा computer होता है किसी भी program को execute करता है यह चार तरह रहा होता है fetch, decode, execute और लास्ट होता है एक store ठीक है यह चार stage में यााद रखिएगा यह चार steps में कहा होता है जो हमारा computer होता है किसी भी program को execute करता है पहला कौन सा होता है पहला होता है fetch अभी मैं समझाता हो थोड़ा सा कैसे काम करता है दूसरा हो क्या decode करना ठी इसके बाद जो तीसरा होता है वह था execute और finally जो चौंथा होता है वह था store करना यह चार step में computer हमारा जो होता है वो किसी भी program को execute करता है देखिए क्या होता है मैं यहाँ पे एक roughly बनाता हूँ माल लेते हैं यह computer का main memory है ठीक है यह computer का main memory है यहाँ पे मैं बना लेता हूँ एक हम ले अले यू ठीक है ए लीओ के अंदर क्या होता है सारी जो mathematical operations हिहां पे होता है control unit को करने का ilo Program सो भी हमारे फ्रोंक रहता है तो RAM के अंदर सबसे primary रूप से जाता है, हमारा main memory के अंदर ही, main memory ही दो तरका होता है, RAM और ROM, यह जो मैं पीछे memory वाले chapter में पढ़ा आ चुका हूँ, ठीक है, तो main memory में RAM और ROM दोनों आता है, तो सबसे पहले जैसी प्रोग्राम को execute किया जाता है, ठीक है, शुरू किया जाता ठीक है, fetch यानि ले आना, ऐसा होच समझे, तो main memory से जो हमारा instruction होता है, जो program, program, मतलब program क्या होता है, यह भी आप समझे लिजे, program जो होता है, set of instructions होता है, ठीक है, set of instructions, instructions का set जो होता है, उसी को हम क्या कहते है, program कहते है, ठीक है, software कहते है, तो यहां से हमारा, जो है, कहां control unit क के पास गया तो इस प्रक्रिक्राइब फेच कहे दिये अब जो control unit होगा क्या करेगा यहां से जो कुछ भी instruction आया था ठीक है उस सारे instruction को क्या करेगा decode करेगा ठीक है और decode करके उसको command के रूप में बदल देगा ठीक है समझ में आया यहां से हमारा जो हमारे instructions था फेच हुआ, control unit के पास गया, control unit क्या किया उसको decode किया, decode करने के बाद उन instructions को command के रूप में दे दिया और इसके बाद उन command को कहा ALU के पास भेजता है, arithmetic logic unit में, अब arithmetic logic unit क्या करता है, इसको execute करता है, तीसरे number पर क्या हो गया हमारा, execute हो गया मतलब जो कुछ भी operation है, मालों दो number को जोड़ना है, तो दो number को जोडने के लिए जब भी हम enter करते हैं, तो 2, 3 और बीच में add का sign होता है तो यह सबसे पहले है, तीनों की तीनों जो है कहां control unit भेगा, control unit क्या करता है, उसको decode करेगा, मतलब 2 को, 3 को और plus sign को सब को decode करके, और command के form में कहां ALU के पास भेजेगा, अब ALU क्या करेगा, उसको execute करने का काम करेगा, ठीक है, और पूरा execute होने के बाद, arithmetic operation यहीं पर हो जाता है, बाद में computer बें display हो जाता है, तो यह चार process में हमारा जो program जो है, वो निस्पादित होता है, execute होता है, कौन को सा, पहले fetch होता है, फिर decode होगा, execute होगा, और last में store होगा, यह sequence को याद दगेगा, exam में यह पूछा गया है, ठीक है, चले, दूसरा प्रशन दिखते ह है, दूसरा प्रशन है कि निम ने लिखी तमें से कौन सा app, open source software है, ठीक है, देखे, open source, जो software होते हैं, दो तरह के होते हैं, कौन कौन सा, एक हो गया हमारा open source, ठीक है, open source software और दूसरा जो होता है, उसको हम कहते है, closed source, closed source को और बोला जाए, proprietary भी कहा जाता है, ठीक है, proprietary software भी कहलाते हैं, ठीक है, मतलग, यह open source जो होतना है, सभी जितने भी developers होते हैं, जो programmers होते हैं, उनके लिए freely available रहता है, इसका जो source code होता है, नो सब के लिए available होता है, सब उसमें programming करते हैं, सब उसका use करते हैं, लेकिन closed software जो होता है, यह किसी easy company के द्वारा बना जाता है, जो इस Windows हमारा operating system में क्या है, यह open नहीं है, उसको खरीदना पड़ता है, ठीक है, तो Windows क्या है, एक तरह का closed software के अंदर आता है, जैसे WhatsApp, ठीक है, WhatsApp यह free नहीं है, ठीक है, इसके बदले हम से किसी नहीं किस तरह किसे चार्ज किया जाता है, जाए आप data के रूप में चार्ज जेते हो पैसे के रूप में चार्ज देते हो, यह सब किसमें आता है, हमारा closed software के अंदर आते हैं, जैसके भी बहुत सारा हो गया, जैसके Skype हो गया, ठीक है, दखेंगे तो, और देखेंगे, आपर लिख दता हूँ, closed के अंदर, winrar होता है, winrar, यह भी एक तरह का software है, ठीक है, MS office जो ह software है, वो भी कैसे, इसके अंदर आता है, जैसे आप सुने हो, Mac OS, Mac OS हो गया, Unix हो गया, यह सब के सब क्या होता है, closed के अंदर आते हैं, अब open source के अंदर देख लीजिए, यह windows किसके अंदर आता है, closed या proprietary के अंदर आ गया, Mac OS भी होता है, इसी के अंदर होता है, Unix BC के अंद रहे हो, option number B, ठीक है, यह हमारा जो Linux है, Linux है, यह क्या है, open system software है, ठीक है, open system software, clear है, आपको उमीद है, इतना समझ में आगो, जैसे open system software के अंदर एक तो हम यह देख लिए, Linux हो गया, इसके लावा आप याद रखिएगा, जैसे आप देखे हो, mozilla Firefox, ठीक है, mozilla Firefox, यह क्या है, एक तरह क्या है, open software है, ठीक है, open software, mozilla Firefox का यूस कहा करते हो, आप तो यह एक तरह का web browser है, ठीक है, जैसे VLC media player जो होता है, यह भी एक तरह क्या है, open source software है, ठीक है, तो यह सब याद रखिएगा आपको, बहुत काम का चीज़ है, यह सब exam में पूछे जाते हैं, ठीक है, प्र Office या फिर Windows, इसमें से कौन सा हमारा operating system नहीं है, इसका जो रायत answer है, option number C, MS Office, MS Office जो होता है, यह एक operating system नहीं है, यह क्या है, एक तरह का application software है, ठीक है, याद रहेगा, क्या है यह application software, और जो हमारा operating system होते हैं, यह ना system software होते हैं, याद रखिएगा, application software में क्या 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 है, MS Office हो गया, जैसे operating system में गया, तो system software के अंदर गताते हैं, जैसे, मतलब यह जो software इसको भी हम दो तरीके से बाट सकते हैं, application और system, तो operating system जो है, यह system software के अंदर आता है, क्योंकि इसके बीना हमारा computer हो कारी ही नहीं करेगा, on ही नहीं हो पाएगा, यह भी समझ लिजी, ठीक है तो पुरे computer को शुरू से लेके, ठीक है, मतलब जब आप computer को start करते हैं, तब से लेके जब आप shutdown करते हैं, बंद करते हैं, ठीक है, उस समय तक हमारा जो operating system है, वो कार्य कर रहा होता है, ठीक है, operating system के बीना हमारा जो computer होगा, वो on भी नहीं हो पाएगा, इसलिए जो operating system है क्य क्या बोल रहा हूँ, एक तरह का system software है, जबकि MS office के है, एक तरह का application software के नतरगत आता है, ठीक है, मतलब यह DOS, ठीक है, disk operating system कहते हैं, DOS का full form, यह DOS है, इसका full form होगा disk operating system, ठीक है, unix तो एक तरह का है, operating system, windows भी हमारा operating system है, यह MS office एक तरह का application software है, ठीक है, देखिए, operating system के पारे, पहले बात तो हम क्या, एक तरह का system software, system software के अंदर कुछ और भी अगर जानेंगे, तो जो device drivers होते है, ठीक है, जो drivers computer के अंदर install किया जाता है, यह सब क्या कहलाते है, system software के अंतरगत ही आते है, ठीक है, application software के अंदर हम गये, तो हमको क्या क्या दिग गया, जैसे हम अपने use के लिए, जो काम की चीज़ के लिए, हमार जो अपना application रखते है, वो सब किस के अंदर आता है, application software के अंतरगत आता है, जैसे अगर आप देखेंगे, तो हमारा क्या हो गया, एक तरह का, Microsoft Office तो हो गया, और जैसे हम यूज़ करते है, Photoshop अगर यूज़ करते है, ठीक, फोटो अगर एडिट करने के लिए, तो यह सब हमारा application software हो गया, जो हम अपने use के लिए, उस computer के अंदर रखते है, ठीक है, और जो हमारा system software है, उसके अंदर तो हमें लिखी दिये, क्या लिखे, कि हमारा operating system होता है, उस system software के अंदर हो गया, device के जो drivers होते है, जो हमारा application software होते है, यह high level language के अंदर लिखा जाता है, ठीक है, इसमें इसकी जो software बनाई जाती है, जब तो यह high level language में इसका software को develop किया जाता है, जैसे इसके अगर high level language का मतलब देखेंगे, तो java, c++, ठीक है, यह सब के सब किसमें आता है हमारा, high level है, python, ठीक है, यह सब क्या है, high level language है, application software को इसके अंदर लिखा जाता है, वहें जो हमारा operating system होता है, इनको low level language में लिखा जाता है, ठीक है, याद रहेगा, low level language में इनको लिखा जाता है, ठीक है, तो यह सब हमारा हो गया, इस question का explanation, ठ सौफ़ा प्रश्न है कि आपके कंप्यूटर और उनकी सुरक्षा को नुकसान पहुंचाने या अपराधिक गतिवीधियों को करने में प्रियुक्त सौफ़्ट्वेर को क्या कहते हैं मतलब सिंधी सी बात आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसे कौन से सौफ़्ट्वेर है जो आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाने कारे करते हैं यह सिंपल सी बात है तो इसमें कौन को शेयर बजार माले या फिर फ्रिवेर इसका सही एंसर क्या हो चाहिए यह तो हमाराए सही एंसर आपको पता होगा माले को हमार को हम क्या करते हैना वाइरस कःते हैं यह का तो ठीक है वाइरस का फूल फो में बताया हूं वाइटल इन्फॉर्मेशन अंडर सीज ठीक है यह हो गया हमारा मालवेर मतलब वाइरस समझेगा ठीक है अब दिखिए जैसे कुछ आप वाइरस का नाम भी आप याद रखिएगा अगर हम यह देख रहे हैं तो कुछ हमको वा टोजन हार्स ए सबू盡 हो गया हमारा मलवेर है रैंसंड रैंसम व्यर हो गया हफम सब के यह सब किसमें आते हैं हमारा म सब केorn Lead के रहते हैं जैसे क्या घर्ग उगया इस से पहले पढ़ा है हूँ टेस्ट लिया हूँ उठिक है जिसमें यह सारे कहम क्विस्ट्टन भी बन चोगें तो की लॉगर्स हो गया बौनेट हो गया इंटरनेट वगरह चलाते हैं तो उस समय क्या होता है कुछ ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं जो कंप्यूटर यूजर्स को क्या करते हैं बार बार अवांचित विज्यापन एड की तरह देते रहता है जैसे आप जैसे कोई कोई website खोलते हैं वहां पर देखेंगे तो बार बार आपको कुछ pop-up मिलते रहेगा जिसमें आपको क्या होगा फालतुक आपको नोटिस मिलता रहेगा दीखते रहेगा या फिर विज्यापन दीखते रहता है इसी को हम एड़ गयते हैं एड करने की दिरिश्टी से बना जात चलिए पाचवा प्रश्ट पाचवा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम का निम्न लिखीत में से कौन सा कारे नहीं है ठीक है इंपुट आउट्पुट डिवाइसे पर नियंतर रखना बिल्कु सही है ये वाला तो है उसका कारे यूजर्स के द्वारा चाहे गहे उप्युक्त चुनाओ करना ठीक है जब तक पहली बात तो जब तक अपका अपरेटिंग सिस्टम नहीं रहेगा तो अपका कंप्यूटर ही कुछ भी काम नहीं करेगा ठीक है कोई इंपुट आउट्पुट डिवाइसे देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है ना दो तरह का मैंने क इन दोनों के बीच में इंटरफेस का का चारिय करता है यहां पर इन दोनों के बिच में इंटर फेस का कार्य कौन करता है हमारा system software के अंतर जो तो operating system ठीक है मतलब operating system जो होता है वो क्या करता है हमारा जो application software और जो hardware होते हैं ठीक है computer के hardware उन दोनों के बिच में इंटर फेस का कार्य करता है याद रखेगा एक्जाम में पूछा गया ह ठीक है तो यह पहला ठीक है input output devices पर नियंतरा रखेगा ठीक है बिल्कुल दूसरा user के दोरा चाहेगा है उपियुक software का चुनाव करने में मदद करेगा यह भी सही है computer के संसादन जैसे memory, CPU, time आदी को अबंटित करना इसी का काम होता है तो यह भी सही है चौन था high level language को assembly language में translate करना यह operating system का काम नहीं होता है इसलिए हमारा जो option number D होगा हमारा इस question का सही answer होगा ठीक है देखिए अच्छे जो high level language को assembly language में convert देखिए हमारे पास अच्छे यह आगे के questions में आएंगे वहाँ पर clear करूँगा कि compiler क्या होता है assembler क्या होता है interpreter क्या होता है तो हम आगे के question में देखेंगे ठीक है चली बढ़ते हैं चटवे प्रेस्टिक जोड़ चटवा है किन्यम ने लिकीत में से कौन सा operating system software किसी computer को प्रारंभ करने के काम में लाया जाता है MS-DOS ठीक है MS-DOS Windows Unix या उपरोक्त में से सभी कौन सा इसका सही answer है इस चारों में से कौन सा ऐसा है ठीक है जिसका use computer को प्रारंभ करने के लिए किया जाता है MS-DOS Windows Unix या उपरोक्त सभी यह हमको बताना है ठीक है इसका जो right answer होगा option number D उपरोक्त सभी देखिए computer system को आरंभ करने के लिए हमको सबसे पहला क्या चाहिए होता है operating system ठीक है operating system और operating system कोई सा भी हो सकता है कोई जरूरी नहीं है कि हमारा जब Unix होगा तभी चालू होगा या windows का होगा तभी चालूगा ऐसा नहीं है computer कोउन होने के लिए बस एक basic सा operating system उसके अंदर होना ही चाहिए यह चारो तो operating system ही है windows MS-DOS Microsoft disk operating system windows भी एक तरगा operating system है Unix भी operating system है मतलब यह चारो के चारो हमारा मतलब तीनो जो है सही है ठीक है चलिए सातों अप्रस्ट सातों अप्रस्ट में निम्न अंकित software में कौन सा antivirus software नहीं है ठीक है अभी हम पीछे देखे थे virus ठीक है virus क्या होता है जो हमारे computer को नुकसान पहुंचाता है उसको damage करने का काम करता है ठीक है उसको हमको block करने का कारे करता है computer slow down हो जाता है तो यह सारे चीज़ को हम virus कहते थे अब उसको रोखने के लिए हमारे computer को सुरक्षा प्रताम करने के लिए उसके विरोध में एक software बनाया जाते है जिसको हम antivirus software कहते है ठीक है क्या कहते है antivirus software अब यह चारों में से कौन सा जो है antivirus software नहीं है macafé spelling भी याद रखेगा macafé opera क्यों खिल और norton कौन सा जो है इसमें antivirus software नहीं है इसका जो right answer है option number B B जो है एक antivirus software नहीं है ठीक है opera opera क्या है एक तरह का यह तरह का होता है web browser यह पीछे मैं एक class ले चुका हूं एक mock test हम ले चुके हैं जिसमें हमने web browser और हमारा search engine है दोनों के बारे में हम देखे थे mock नहीं था बड़ छोटा से एक video था जिसमें मैंने सारा चीस आपका डाउड क्लियर कर आया था तो opera क्या है एक तरह का web browser है एक antivirus software नहीं है बाकि मैं cafe quick hill not on यह सब के सब antivirus के अंदर आते हैं ठीक है कुछ और भी अगर देखना है तो आप याद रख सकते हैं antivirus के कुछ नौन जैसे कि यह सब तो होई गया जैसे और होता है आपने सुना होगा AVG ठीक है AVG होगा यह भी एक antivirus है bit defender ठीक है bit defender हो गया एक होता है Avira होता है Avast होता है ठीक है इसके बाद Macafit हो हो गया एक होता है Casper Sky ठीक है यहां प्याद रखिएगा Casper Sky यह भी क्या है एक तरह का antivirus ही है ठीक है तो यह सब आप antivirus का नाम याद रखिएगा यह ठीक है प्रेस्ट पर्मंग साथ आठमा चलते हैं आठमा प्रेस्ट है कि MS word किसका उधार है ओपरेटिंग सिस्टम का प्रोसेसिंग सॉफ्ट्वेर का application software का या फिर hardware का किसका है ठीक है इसका जो right answer क्या है हमारा option number C एफिकेसिशन सोफ्टवेर का एक उधारन, ठीक है, एफिकेशन सोफ्टवेर का अंदर हमने देखा था कि MS Office, ठीक है, तो इस MS Office के अंदर ही MS Word आता है, ठीक है, इस Package के अंदर, जो MS Office होता है, Microsoft Office, उसी के अंदर MS Word आता है, मतलब यह भी तरह को कहा है, application software ही है ठीक है application software बता था MS Office हो गया Photoshop हो गया ठीक है और देखेंगे तो जैसे कि हमारा page maker हो गया यह सब क्या होता हमारा क्या बोलते हैं सब application software है ठीक है तो MS Word भी एक तरह के क्या होगा application software के अंदर ही आएगा ठीक operating system में तो हम जानते हैं यह जैसे Windows हो गया Unix हो गया Linux हो गया Windows हो गया Android हो गया यह सब के operating system के अंदर आते हैं ठीक है तो यह था प्रस्ट कर्मांग 8 चलिए 9 बढ़ते हैं 9 प्रस्टन है निम लिकीत में से कौन सा software open source operating system software नहीं है ठीक है तो open source और closed source मैंने पहले बताया ठीक है पट यहां पे operating system पूछा है ठीक है open source operating system ठीक है कौन सा नहीं है free BDS Ubuntu Macintosh या फिर open solaris कौन सा जो है free में operating system अवलेबल नहीं है ठीक है इसका जो सही answer है option number C Macintosh ठीक है Macintosh होता है इसका ऐसे होता है M-S-C-I-N-T-O-S-H ठीक है यह जो है open source operating system नहीं है एक्शली जो हमारा इसके द्वारा यह जो है बनाया जाता है ठीक है इसके द्वारा यह प्रश्क्रमांग 10 वान है 10 वान है computer को खाली स्थान बताता है कि इसके components का प्रयोग कैसे किया जाए ठीक है network utility operating system या फिर इन में से कोई नहीं कौन जो है बताता है हमारे computer को कि इसके components का प्रयोग कैसे करना चाहिए ठीक है तो इसका जो सही answer है option number B जो utility software होते है ठीक है utility software वो क्या करते है हमारे computer को ये बताते हैं कि कैसे उसके components का use किया जाए ठीक है देखे बाले जो utility software होते है इसलिए design किये जाते है ताकि computer को क्या कर सकते अनलाइस किया जा सके Configure किया जा सके या फिर maintain किया कैसे किया जाए ठीक है तो यह सारा काम की द्रिश्टी से क्या किया जाता है हमारा जो utility software होते हैं उनको बनाया जाता है अच्छे कुछ याद रखें कि एक्जाम में आप से पूछ सकता है कि नियम ने लिखी तमें से कौन सा utility software नहीं है तो कुछ आपको utility software के नाम याद होना चाहिए जैसे कि मैं यहाँ इदर लिखता हूँ जैसे एक होता है जैसे antivirus जो होते है न ठीक है antivirus वो भी क्या होते है यह utility software के अंतर गति आते हैं ठीक है antiviruses ठीक है और जैसे compression tools वगर आते हैं ठीक है compression tools ठीक है कि हम बड़े size को कैसे compress करके रखें यह भी utility software के अंदर गति आते रहते हैं जैसे होता है disk cleanup tool होता है disk cleanup tool यह भी किसके अंदर utility software के अंदर गाता आता है file management system जो होते है ठीक है कहा लिखा यहाँ पे लिखता हूँ file management ठीक है file management system कह लेजे या फिर tool कह लेजे यह सब के सब जो है कि हमारे utility software के अंतर गताते हैं जो हमारे computer को analyze, configure, optimize और maintain करने का कारे कलते हैं ठीक है यह utility software कहलाते है ठीक है चलिए